हेलो फ्रेंट्स वैलकम टू आवर यूटूब चैनल साइवर वल्ड दोस्तों जैसा कि आप थमनेल देखकर जानी गए होंगे सोसल मीडिया पर इसी तरह के खवरे आ रही है कि वाट्सेप डर गया है मैं आपको बता दूँ वाट्सेप ने जो अभी हाल में ही नई प्राइवेसी पॉलिसी को अपडेट किया था जिसमें उसने बताया था कि अगर आप उसके privacy policy को 8 फरवरी तक accept नहीं करते हैं तो आपका वो WhatsApp बंद कर देगा और जिन लोगों ने उसके privacy policy को accept किया उन्हीं लोगों का WhatsApp चलेगा लेकिन फ्रिंट्स अभी WhatsApp डर चुका है लोगों में चर्चा बहुत तेजी से चल रही थी बहुत लोग WhatsApp का मजाग भी उड़ा रहे हैं WhatsApp ने 8 फरवरी का जो डेट रखा था उसे बढ़ा कर अब सीधे 5 मई को कर दिया है जी हां दोस्तों 8 फरवरी का डेट चेंज करके अब सीधे 5 मई को कर दिया है और WhatsApp का कहना है कि हम लोगों को समझाएंगे न्यूज पेपर से लेकर हर जगा उनके अड़ आ रहे हैं कि हमने आपके प्रैवेसी पॉलिसी को हमेशा ध्यान में रखाया और आगे भी रखेंगे लेकिन प्लेइश्टोर पर WhatsApp की जो डाउनलोडिंग संख्या थी वो 35 परतिसट घट गई है और सबसे बड़ी बात यह है कि जो एक नए अप्लिकेशन जिसका नाम सिगनल है उसका 40 लाख नए डाउनलोड इंडिया में हो गया है और साथ ही टेलिग्राम एप की डाउनलोडिंग संख्या तेजी से बढ़ रही है तो लोग वाटसेप से टेलिग्राम और सिगनल की तरफ सिफ्ट होने लगे इसे देखते हुए वाटसेप काफी डर गया और इसी के कारण वो 8 फरवरी का डेट चेंज करके 15 मई तक कर दिया और इसको लेकर लोग सोसेल मीडिया पर काफी मजाग भी उड़ा रहे थे कि वाटसेप डर गया तो फ्रेंड्स इसके लिए आपकी क्या रहा है कॉमेंट बॉक्स में जरूर बता है और 8 फरवरी वाला डेट अब 15 मई को कर दिया गया है अगर इसी तरह रहा तो वाटसेप 15 मई का भी डेट बढ़ा सकता है वाटसेप में कई जगह अपने एड्स से बताया है कि जो आपका चैट और कॉल रहेगा उसे प्राइवेट ही रखेंगे और कोई भी किसी से चैट कर रहा है तो उसे कोई थर्ड पार्टी नहीं देख सकती इन सब के बारे में वाटसेप में निउस पेपर में पूरा अड़टाइजमेंट पूरा डिटेल दिया है लेकिन अब देखना आगे है क्या होता है वैसे आठ फरवरी से बढ़ा कर 15 मई तक कर दिया गया है तो इसको लेकर आपकी क्या रहा है कमेंट वॉक्स में जरूर बताए और वीडियो अच्छी लगए तो लाइक करें और इसी तरह के वीडियो स्पानी के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल के बेल आइकन को पेस करना है ना भूले